जय जिनेन्द्र, नमस्कार आप सभी को। मैं डॉक्टर निकिता बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे ear wax और ब्लॉक्ड ईयर्स जो होते हैं उसकी प्रॉब्लम के बारे में। अगर आपके ईयर में बार बार इतना ज़्यादा वैक्स जमा हो जाता है कि उसको बार बार मैकेनिकली रिमूव कराना पड़ता है या फिर वो आपको बहुत ज़्यादा ट्रबल करता है, तो उसकी जो होम्योपैथिक मेडिसिन है कैसे आप उसको डालकर विदाउट किसी ऑपरेशन के या विदाउट किसी एपरेटस के आप उसको घर पर ही निकाल सकते हैं सिर्फ homeopathic medicines के द्वारा। इसमें आपको होम्योपैथी की एक ऐसी मैं ear drop भी बताऊंगी जो आप डालकर न केवल ear wax को बाहर निकाल सकते हैं जो आपको परेशान कर रहा है, ब्लॉक ईयर की समस्या से निजात पा सकते हैं, बल्कि अगर आपको उसके साथ और ईयर की कोई और भी प्रॉब्लम हो रही है, पेन हो रहा है या कोई डिजीज़ है, तो उसमें भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। तो ये वीडियो जो है दोस्तों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Ear wax अगर बहुत ज़्यादा जम जाता है और ब्लॉक ईयर की जो समस्या हो जाती है उसका सबसे मेन कारण है ईयर का किसी भी तरह का इन्फेक्शन होना, चाहे वो बैक्टीरियल हो चाहे वायरल हो। साइनोसाइटिस की आपको अगर प्रॉब्लम है तो आप इस समस्या से जूझ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके ईयर की जो जो यूस्टेचियन ट्यूब है वो अगर बंद हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है, तो भी इस तरह की समस्या का सामना करना पड़ता है। होता क्या है, जो हमारी यूस्टेचियन ट्यूब होती है वो मिडल ईयर से नेजोफेरिंक्स तक जाती है और जो भी ड्रेनेज होता है, ear wax होता है या कुछ भी लिक्विड होता है वो थ्रोट तक चला जाता है उसके थ्रू। लेकिन अगर ये ब्लॉक हो जाती है तो ईयर में ब्लॉक सेंसेशन आने लगता है और जो थ्रोट में उसका डिस्चार्ज आ रहा था वो रुक जाता है, हैवी हैवी सा फील होने लग जाता है। कई बार पेन भी बहुत ज़्यादा होता है, ओटाइटिस मीडिया की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। मेनियर्स डिजीज से अगर आप सफ़र कर रहे हैं, टीनिटस की अगर आपको प्रॉब्लम है, जैसे कि कानों में आवाज़ आना, तो ये भी ब्लॉक्ड ईयर के ही सिम्टम है। कहीं ना कहीं अगर ईयर में ब्लॉकेज है, चाहे वो ear wax की वजह से हो चाहे किसी बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन के कारण हो, तो इस तरह की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। एलर्जीज अगर हैं, कि फ्रिक्वेंट एलर्जी होती है, क्रॉनिक एलर्जी अगर होती है, तो उसमें कोल्ड बहुत बना रहता है। कॉमन कोल्ड जो होता है उससे भी डिस्चार्ज अंदर एक्यूमुलेट होने लगता है और ईयर में ब्लॉकेज की समस्या उत्पन्न हो जाती है। और क्या होता है कि ये ear wax के साथ मिक्स होकर ईयर को ब्लॉक करता है और कई बार ऐसा होता है कि उसको पर्सन्स को मैकेनिकली भी रिमूव कराना होता है। बच्चों में देखा जाए तो कई बार बच्चे खेल खेल में कुछ छोटा मोटा जो सामान होता है, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, वो भी ईयर में ब्लॉक डाल के ब्लॉक कर देते हैं, जिसको हम बोल सकते हैं फॉरेन बॉडीज के कारण ईयर का ब्लॉकेज हो गया है। सिम्टम्स क्या होते हैं ईयर ब्लॉकेज की, ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक तो होता है सिंपल ओटाइटिस मीडिया जिसमें सिर्फ ईयर का इन्फेक्शन है, और एक होता है कि कहीं ना कहीं वो इन्फेक्शन ईयर को ब्लॉक कर रहा है। तो दोनों ही चीज़ों में थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पर हम मेनली ब्लॉकेज ईयर का बात कर रहे हैं। इन्फेक्शन अगर हो रहा है तो वो भी उससे ख़त्म हो जाता है, लेकिन ईयर इन्फेक्शन से एक स्टेप आगे की स्टेज है ब्लॉक ईयर। तो इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो है, एक तो क्या ईयर में इन्फेक्शन हो सकता है, डिस्चार्ज हो सकता है, फ्लूइड टेंडेंसी दिख सकती है और जो पर्सन है उसको ऐसा महसूस हो सकता है कि अंदर जो फ्लूइड है वो एक्यूमुलेट हो रहा है, पानी पानी से आवाज आ सकती है, कंजेशन हो सकता है, फुलनेस ऑफ ईयर फील हो सकता है, हियरिंग भी इम्पेयर्ड हो सकती है, ऐसा लगता है कि सुनने में कहीं ना कहीं तकलीफ आ रही है, आवाज़ें आना शुरू हो जाती है। हालांकि जो आवाज़ें आना जिसको हम टिनिटस कहते हैं ओल्ड एज में ज़्यादा होता है, लेकिन कभी कभी ये बच्चों में भी टेम्परेरी इस तरह के सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं ब्लॉकेज हो रहा है ईयर में और बच्चे को ear wax परेशान कर रहा है। ईयर में प्रेशर जैसा भी फील हो सकता है, जैसे कोई चीज़ अंदर डाली जा रही है। रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको इसी तरह मिलते रहे। मैं इसी तरह के वीडियोस लाती रहती हूँ। कमेंट करके मुझे ये जरूर बताइएगा कि मुझे आपके लिए और कौन से वीडियोस बनाने हैं। आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल। Homeopathic medicine start करने से पहले मैं एक चीज़ जरूर शेयर करना चाहूँगी कि अगर बच्चे को कहीं भी फुलनेस सेंसेशन आता है, ear wax की प्रॉब्लम आ रही है, तो ear wax जो होता है दोस्तों हमेशा हमारा प्रोटेक्शन करता है, ये बात सही नहीं है, क्योंकि अगर ear wax आपको कहीं ना कहीं इरिटेशन दे रहा है तो उसको निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और ear wax परेशान बच्चे को तभी करेगा जब उसमें कहीं ना कहीं इन्फेक्शन है। Ear wax बनेगा भी तभी ज़्यादा जब कहीं ना कहीं आपके ईयर में इन्फेक्शन ज़्यादा जा रहा है और उसको प्रिवेंट करने के लिए ear wax ज़्यादा बन रहा है। स्पेशली जो एलर्जिक पर्सन्स होते हैं या बच्चे होते हैं उनके अंदर ear wax बनने की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा होती है। रीज़न यही होता है कि वो एलर्जिक होते हैं, उनकी बॉडी में हाइपर सेंसिटिविटी होती है, तो हल्का सा भी एलर्जन अगर उनके ईयर में जाता है या फॉरेन बॉडी जाती है, डस्ट जाती है, तो बॉडी जो है वो बहुत ज़्यादा हाइपर सेंसिटिविटी शो करते हुए ear wax बहुत ज़्यादा बना देती है। और ear wax जब ये बहुत ज़्यादा बनता है तो परेशान करने लगता है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है कि आप उसको मैकेनिकली घर पर खुद निकालने की कोशिश ना करें, ईयरबड्स डाल के ईयर को इरिटेट ना करें, क्योंकि ये वाला जो प्रोसेस है ये कई बार हार्मफुल भी हो जाता है। इवन ईयर ड्रम रप्चर के भी बहुत सारे केसेस आते हैं कि आपने कुछ निकालने का कोशिश किया और वो ज़्यादा अंदर चला गया और कहीं ना कहीं या तो ब्लीडिंग हो गई या ईयर ड्रम रप्चर हो गया। तो यहाँ पे मैं आपको जो homeopathic medicines बताऊंगी, ना केवल वो इस ear wax को आ, कम करने का काम करेगा, बल्कि अगर अंदर जमा भी हो गया तो ear drop जो है होम्योपैथी की मदर टिंचर फॉर्म में, उसको आप डाल के उसको बिल्कुल ऊपर की तरफ ला सकते हैं और ऊपर ईयरबड से आप उसको क्लीन कर सकते हैं। आपको अंदर ईयरबड डालने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और जो ईयर इन्फेक्शन है वो भी खत्म हो जाएगा और पूरा ईयर आपका साफ हो जाएगा।
चलिए अब बात करते हैं हम homeopathic medicines की। सिम्टम सिमिलरिटी के अकॉर्डिंग आप अगर ये मेडिसिन्स लेंगे तो आपकी ईयर की इन्फेक्शन की जो टेंडेंसी बनी हुई है वो भी खत्म हो जाएगी, ईयर ब्लॉकेज है वो भी सही हो जाएगा और ear wax जो है वो भी आपका नॉर्मल होने लग जाएगा। तो जो सबसे पहली मेडिसिन और सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ की जाने वाली मेडिसिन है ईयर इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, ईयर ब्लॉकेज को ठीक करने के लिए, यहाँ तक कि जो ear wax जमा हो गया है उसको रिमूव करने के लिए, उस मेडिसिन का नाम है Kali Mur six x. ये मेडिसिन तब बहुत अच्छा वर्क करती है जब आपको क्रैकलिंग पॉपिंग साउंड सा महसूस हो रहा है, जैसे पेपर आपके खड़खड़ाते हैं और फिर जैसी आवाज़ आती है उस तरह की आवाज़ बच्चे को सुनाई देती है या आपको सुनाई देती है, जो भी पर्सन इस समस्या से सफ़र कर रहे हैं। इसके अलावा जो ईयर का डिस्चार्ज होता है या तो वो बिल्कुल वाइट कलर का होगा म्यूकस की तरह गीला गीला, या फिर ब्राउन कलर का होगा। अगर इस तरह की समस्या है और साथ में हल्का डल पेन है, सीवियर पेन में Kali Mur six x work नहीं करती है दोस्तों, इसको आपको डल पेन में ही लेना है। हल्का हल्का अगर दर्द है ईयर में तो इसकी चार चार टैबलेट आप दिन में तीन बार लीजिए। न केवल आपकी दर्द में आपको आराम मिलेगा बल्कि जो ear wax की आपको इतने समय से समस्या चल रही है वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दूसरी मेडिसिन है उसका नाम है pulsatilla थर्टी। ये ओटोरिया में भी बहुत अच्छा काम करती है, यानी कि ईयर से अगर आपका पस का डिस्चार्ज हो रहा है, ग्रीन कलर का डिस्चार्ज है, तो मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। और अगर बच्चे में है तो वो बच्चा माँ के पास ज़्यादा आना चाहेगा या जो उनके लव्ड वंस है उनके पास पास रहना चाहेगा, गोद में रहना चाहेगा, उसको दूर रहने में थोड़ी समस्या आ रही होगी, बार बार छोटी छोटी जो उसकी कंप्लेंट्स है उसके लिए बोल रहा होगा। स्पेशली जो ग्रीनिश डिस्चार्ज होता है ईयर का, उसमें ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। खुले में जो समस्या है बाहर खुले में कम हो जाती है और घर के अंदर समस्या ज़्यादा महसूस होती है, तो इसकी दो दो बूंद दिन में तीन बार लेनी है। इस तरह की समस्या से पूरी तरह से राहत मिल जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन जो है उस मेडिसिन का नाम है silicea थर्टी। ये अधिकतर डल पेन में ग्रीनिश डिस्चार्ज में अच्छा काम करती है। जब डल पेन बना हुआ है और उसके अंदर स्मेल भी आ रही है तो दो दो बूंद दिन में तीन बार लीजिए, इस तरह की समस्या से आपको काफी राहत मिल जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों कैमेमुला थर्टी। ये मेडिसिन उस समय बहुत अच्छा काम करती है जब पेन बहुत सीवियर हो, बहुत सीवियर पेन है, ग्रीनिश डिस्चार्ज है और गर्म से अगर आराम लग रहा है तो दो दो बूंद करके इसको आप दिन में तीन बार लीजिए। आपकी न केवल ग्रीनिश डिस्चार्ज ठीक हो जाएगा, दर्द भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। और ईयर की अगर और कोई समस्या आ रही है, इवन अगर जो हियरिंग इम्पेयर्ड है यानी कि सुनने में अगर कमी आ रही है तो वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। मर्क सोल थर्टी उस समय बहुत अच्छा काम करती है जब ईयर की सारी तकलीफें आपकी रात को ज़्यादा बढ़ रही है और जो डिस्चार्ज है उसका उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा है, पेनलेस है, आपका जो प्रॉब्लम है ईयर की कोई भी प्रॉब्लम है उसमें डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा हो रहा है और पेन ना के बराबर है, और क्या है कि ये जो समस्या है वो काफ़ी क्रॉनिक हो चुकी है, तो आप ये मेडिसिन दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लीजिए। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों chinimum sulph थर्टी। इसकी दो दो बूंद तीन बार उस समय इफेक्टिव है जब आपको टिनिटस की प्रॉब्लम है ईयर में, यानी कि आवाज़ें बहुत ज़्यादा आ रही है, हियरिंग में थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आ रही है, पूरी तरह से नहीं गया है हियरिंग, परमानेंट लॉस नहीं, लेकिन हल्की फुल्की आपको हियरिंग में समस्या आ रही है। दो दो बूंद करके आप दिन में तीन बार लीजिए, न केवल आपका इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा बल्कि अगर आवाज़ें आ रही हैं तो वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। और स्थिति आती है दोस्तों जब आपका ईयर का इन्फेक्शन ऐसा है कि आपको अंदर पानी पानी सी गड़गड़ाहट सी आवाज़ आ रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपके ईयर में पानी भरा हुआ है और जो डिस्चार्ज है वो ग्लूटिनस है, चिपचिपा सा है, स्टिकी सा डिस्चार्ज है। ग्रेफाइटिस थर्टी की दो दो बूंद दिन में तीन बार आप इस कंडीशन में ले सकते हैं। न केवल ear wax ठीक हो जाएगा बल्कि अगर कोई इन्फेक्शन भी है जो पानी पानी की सी आवाज़ आ रही है वो भी पूरी खत्म हो जाएगी और अगर दर्द भी हो रहा है साथ में तो वो भी ठीक हो जाएगा। एक और स्थिति आती है दोस्तों जब ईयर में इचिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। अगर इचिंग बहुत ज़्यादा हो रही है और ऐसा लग रहा है कान बिल्कुल बंद हो गए हैं, ear wax की किसी भी तरह की समस्या में, चाहे ग्रीनिश डिस्चार्ज हो, चाहे वाइट डिस्चार्ज हो, चाहे येलोइश डिस्चार्ज हो, फॉस्फोरस थर्टी आपको दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लेनी है। आपका जो इस तरह की समस्या है उसको ये पूरी तरह से ठीक कर देगी। हालांकि दोस्तों ear drop जो है mullien oil बहुत ज़्यादा फेमस है होम्योपैथी में और इसको फ्रिक्वेंटली बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ किया जाता है ईयर की किसी भी समस्या में और ये काफ़ी राहत भी देती है। मैं इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ। लेकिन जो सबसे शानदार मेडिसिन है और वो ear wax को बिना किसी एपरेटस के रिमूव कर सकती है, या तो डिसॉल्व कर देगी या फिर बाहर निकाल देगी और आप उसको बाहर से पहुंच सकेंगे और वो पूरा जो ear wax है पूरा क्लीन हो जाएगा विदाउट किसी और मैकेनिकल प्रोसेस के। तो उस मेडिसिन का नाम है plantago mother tincture. ये plantago mother tincture जो है दोस्तों, ओटोरिया का केस हो, ओटाइटिस मीडिया का केस हो, चाहे किसी भी तरह की ईयर की प्रॉब्लम हो, अगर इसकी दो दो तीन तीन चार चार बूंद, दो दो बूंद भी डाल सकते हैं अगर हल्का इन्फेक्शन, लेकिन अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है और ear wax जम चुका है तो इसको आप चार से पांच बूंद डाल दें। अगर पूरा ईयर भी फुल हो जाएगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, और उसको ऐसे ही पेशेंट को रहने दीजिए। अगर ये प्रोसेस आप तीन से चार बार करते हैं तो ये जो इसका अल्कोहल होता है वो तो ऐसे ही उड़ जाता है और जो मेडिसिन है वो सारा जो ear wax है उसको खींच के बाहर निकाल देती है। इवन अगर कोई कीड़ा, छोटा मोटा कीड़ा या कोई डस्ट वस्ट या ऐसी कुछ चीज चली भी गई है तो वो भी ऊपर आ जाएगी और आप उसको बहुत इजीली रिमूव कर पाएंगे। करना क्या है, इस मेडिसिन को आपको कंडीशन के अकॉर्डिंग दिन में तीन से चार बार यूज करना है। विद इन टू या थ्री डेज आपका कितनी भी बड़ी ईयर की समस्या हो, कितना भी इन्फेक्शन हो अंदर, आपको बहुत राहत मिलेगी। उसके साथ आप ये जो मैंने आपको homeopathic medicine बताई है वो जरूर लीजिएगा सिम्टम सिमिलरिटी के अकॉर्डिंग। अगर आप ये मेडिसिन साथ में लेते हैं तो आप देखेंगे कि जो सालों से आपको ईयर की प्रॉब्लम चली आ रही है वो ठीक हो जाएगी। लेकिन हाँ, ये बात जरूर ध्यान रखिएगा, इसमें ईयर ड्रम जो है वो पहले रप्चर नहीं होना चाहिए और अंदर कहीं ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए। अगर ब्लीडिंग या ईयर ड्रम रप्चर या इस तरह की समस्या होगी तो पेशेंट को जलन बहुत ज़्यादा होगी। इसलिए अगर ईयर वैक्स एक्यूमुलेशन है या फिर ईयर का डिस्चार्ज है तो आप इस मेडिसिन को बेशक यूज़ कर सकते हैं। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। इसी तरह मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।